Hello friend, welcome to the channel pharmacy dictionary. Medicine review की सीरीज में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम बात करते हैं कुछ कॉमन मेडिसिन के काम करने के तरीके के बारे में कि आखिर वो काम कैसे करते हैं जिसकी वजह से हमें एडवांटेज होता है। आज मैं एक ऐसे सस्पेंशन या कह सकते हैं नरल भाषा में सिरप के बारे में बात करने वाला हूं जो बच्चों को तब दिया जाता है जब उनके पेट में दर्द होता है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, कम से कम चार साल तक के बच्चे हैं, तो वो जनरली चीज़ों को अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं कि उनको प्रॉब्लम क्या है और वो सीधा सीधा रोने लगते हैं। अभी सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड है कि आप खुद समझ लीजिए कि उनकी प्रॉब्लम क्या है। लेकिन जैसे ही थोड़ा थोड़ा चार साल को टच करने लगते हैं तो वो थोड़ा क्लियरली एक्सप्लेन करते हैं कि उनके पेट में दर्द है। और अगर ये ऐसा नहीं कर पा रहे हैं तो मोस्टली ये देखा जाता है कि उनके पेट में कोलिक पेन हो रहा होगा या तो क्रैम्प जनरेट हो रहे होंगे जिसकी वजह से उनको पेन का एहसास होता है। तो इसी पेट के दर्द को, क्रैम्प को कह सकते हैं, कॉलिक पेन को कह सकते हैं, फ्लैटुलेंस को कह सकते हैं। इसको कम करने के लिए एक मेडिसिन यूज की जाती है जिसके बारे में हम आज के वीडियो में डिटेल से बात करने वाले हैं, उनके brand name, constituent, concentration, mechanism of action के बारे में। सबसे पहले मैं आपको इसका ब्रांड नेम बता दूं तो इसका जो ब्रांड नेम है वह है आपका Cyclopam Suspension. Cyclopam Suspension जो कि एक Cyclopam का एक एग्जाम्पल है और Cyclopam एक ऐसा ड्रग है जिसको हम लोग मोटा मोटा अगर आप बात करेंगे तो एंटीस्पाज्मोटिक कैटेगरी के अंदर रखते हैं। एंटीस्पाज्मोटिक कैटेगरी कहने का मतलब है ऐसे ड्रग जो कि स्पाज्म को कम करने का काम करते हैं। और स्पाज्म मतलब होता है एक प्रकार से मसल्स का ऐंठन, खास करके आपके स्मूथ मसल्स का। कुछ इस तरह से समझ जा सकता है कि अगर आप नहाने के बाद अपने टॉवेल को बाल्टी में डुबो करके सुखोने से पहले उसको निचोड़ते हैं, तो अगर ये मैं थोड़ी देर के लिए रफ में समझाने के लिए कहूं कि ऐसा ही जैसे टॉवेल को निचोड़ते समय टॉवेल फील कर रहा है, लगभग लगभग इसी तरीके से हमारे जो इंटरनल स्मूथ मसल है वो फील करते हैं in the condition of spasm. इसको हम लोग ऐंठन बोलते हैं। तो वो पेन बहुत असहनीय होता है और ये काफी कुछ प्रॉब्लम में क्रिएट करता है। तो इस तरीके से जनरेट होने वाले पेन को कम करने वाले ड्रग को एंटीस्पाज्मोडिक कहते हैं। और सस्पेंशन तो इसके डोजेस फॉर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है। कह सकते हैं कि एक प्रकार से लिक्विड डोजेस फॉर्म के अंदर का एक प्रिपरेशन का टाइप है जिसमें हमारे जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है Cyclopam वो सस्पेंडेड है इन व्हीकल और सॉल्वेंट में। और ये व्हीकल और सॉल्वेंट कुछ इस तरीके से प्रिपेयर किए जाते हैं कि अगर आप इसे लंबे समय के लिए स्टैंड बाय पोजीशन में रखोगे तो वो नीचे आके सेडिमेंट हो सकते हैं। इसीलिए हमेशा आपके बॉटल में ये लिखा हुआ होता है कि शेक वेल बिफोर यूज, ताकि इसके जो कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, सॉलिड पार्टिकल्स हैं, वो इजीली यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो सकें इस सॉल्वेंट के साथ और हर एक स्पून में आपको सही मात्रा में ड्रग मिल सके। तो ये हो गया इसके ब्रांड नेम के बारे में। अगर मैं बात करूं इसको बनाने वाली कंपनी, तो एक जानी पहचानी अच्छी कंपनी में से एक है, इसका नाम है इंडोको फार्मास्यूटिकल्स। तो ये हो गया उसका ब्रांड नेम। असल में उसका एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है वो तो नाम से ही समझ में आ गया, लेकिन चलिए हम उसके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट और उसके जो कंसंट्रेशन है इसके बारे में बात करते हैं।
इस Cyclopam Suspension में जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है वह आपका dicyclomine hydrochloride and simethicone which is a suspension form. तो यहाँ पे एक चीज देख रहे हैं आप, डाईमेथिकॉन सॉरी Simethicone और डाइसाइक्लोमिन यानी कि दो ड्रग यहाँ पे यूज किए गए हैं। तो चलिए हम बात कर लेते हैं इन दो ड्रग के रेस्पेक्टिव कंसंट्रेशन के बारे में। ईच फाइव एम एल कंटेन्स, जब आप इस बॉटल का पांच एम एल निकालेंगे तो हर एक पांच एम एल के पीछे आपको मिलेगा क्या? आपको मिलेगा डाइसाइक्लोमिन हाइड्रोक्लोराइड इंडियन फार्माकोपिया के गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली टेन एम जी, और उसके बाद आप मिलेगा Simethicone यूएसपी के हिसाब से यानी कि यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया के हिसाब से फोर्टी एम जी। तो हर एक पांच एम एल के पीछे दस एम जी का मिलेगा डाइसाइक्लोमिन और आपको मिलेगा चालीस एम जी का Simethicone. यहां पे यहां पे पांच एम एल कहने का मतलब है एक रिकमेंडेशन है कि ये पांच एम एल पर के हिसाब से, इससे पांच एम एल डोज सबके लिए नहीं है, इसको इस तरीके से मत समझिएगा। पांच एम एल लगभग लगभग तीन साल से ऊपर के बच्चों को दिया जाता है। तो आपके बच्चे की उम्र अगर छोटी है तो डेफिनेटली डॉक्टर के सलाह पे ही डोज का सिलेक्शन करें, वरना ओवरडोज से प्रॉब्लम हो सकती है। अब हम बात करते हैं कि आखिर में यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर आपको मैं कहूं तो जनरली लिखा हुआ नहीं होता है, लेकिन इस पे लिखा हुआ है डोजेस चिल्ड्रन आधा से लेकर के एक टेबल स्पून और as directed by the physician. तीन साल से नीचे बच्चे हैं उनको लगभग आधा से एक टेबल स्पून के हिसाब से आप उसको दे सकते हो, सॉरी टी स्पून के हिसाब से आप उसको दे सकते हो, और जो तीन साल से ऊपर है उनको पांच एम एल के हिसाब से दे सकते हैं। आइए अब हम बात कर लेते हैं इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन का। पहला जो ड्रग है हमारा वह है डाइसाइक्लोमीन। ये एक एंटीस्पाज्मोडिक ड्रग है जैसा मैंने कहा। तो अगर आप उसके थोड़ा अंदर जाएंगे एंटीस्पाज्मोडिक के अंदर तो वो दो तरीके से अपना काम करता है। अगर हम रफ रफ कहें तो एक तरीके से अंदर घुसेंगे तो दो तरीकों से समझ में आ सकता है। पहला कि ये एक एंटीकोलिनर्जिक ड्रग है, यानी कि एसिटाइलकोलिन के काम को अपोज करने वाले ड्रग है, और एसिटाइलकोलिन के अंदर भी अगर आप अंदर घुसेंगे तो उनके सब क्लासिफिकेशन है depending on the receptor type, जिसमें हम बात करते हैं निकोटिनिक और मस्करिनिक। तो ये जो आपका ड्रग है डाइसाइक्लोमीन वो एंटी मस्करिनिक ड्रग है। तो कुल मिलाकर के अंदर जाएंगे तो एंटी मस्करिनिक ड्रग है, और अगर ऊपर भी चलिए बात करेंगे तो यहाँ पे आपका एंटीकोलिनर्जिक ड्रग है। तो एंटीकोलिनर्जिक ड्रग कहने का मतलब क्या है, एक सिंपल भाषा में आपको समझाता हूं। जब कभी भी हमारा न्यूरोट्रांसमीटर में से एक एसिटाइलकोलिन, जो कि एक बायोकेमिकल भी है, रिलीज हो जाता है और रिलीज होने के बाद अपने रेस्पेक्टिव रिसेप्टर पे जाके बाइंड होता है, तो उस रिसेप्टर के साथ बाइंड होने के बाद बन जाता है ड्रग रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स। ऐसा समझो कि आपने एक ताला परचेस किया है और एक चाबी है। अगर ताला फिका गया, चाब चाबी है तो वो कोई काम की नहीं है, या तो फिर आपके पास सिर्फ चाबी है ताला नहीं है तो भी वो किसी काम का नहीं है। काम कब आएगा? जब ताले में रेस्पेक्टिव चाबी अंदर जाएगी, या तो ओपन या तो क्लोज होगा, तब जाकर के दोनों का कॉम्प्लेक्स बनेगा और आपके लिए यूजफुल होगा। उसी तरीके से हर एक ड्रग का अपना एक स्पेसिफिक रिसेप्टर होता है। जब ये ड्रग रिसेप्टर में बाइंड होता है तो उसके काम करना स्टार्ट हो जाता है। यहां पे सिग्नल काम कर रहा है हमारा, यहां पे हमारा केमिकल काम कर रहा है एसिटाइलकोलिन। तो जैसे ही वो अपने रिसेप्टर पे बाइंड होता है तो उसका अपना एक स्पेसिफिक बायो प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। इसी के कारण से आपके पेट के मसल में क्रैम्प जनरेट होता है, एक प्रकार से कह सकते हैं ऐठन मरोड़ जनरेट होता है और उससे हमको पेन होता है। तो ये जो डाइसाइक्लोमीन है वो एंटीकोलिनर्जिक ड्रग है। तो इस तरीके से समझ में आ सकता है कि जब कोलिनर्जिक यानी कि एसिटाइलकोलिन के बाइंड होने से हमको ये प्रॉब्लम हो रही है तो हम उस एसिटाइलकोलिन के एक्शन को रोकने की कोशिश करेंगे जिससे वो एक्शन हमको देखने को नहीं मिलेगा। इस तरीके से ये अपना काम करता है। दूसरा जो आपका जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वह है Simethicone. आपने कई बार ये देखा है कि बच्चों को पेट दर्द में गैस बनने लगते हैं, फ्लैटुलेंस की प्रॉब्लम होती है, थोड़ा डिस्कम्फर्ट फील होने लगता है। तो हम जनरली घरेलू नुस्खे उनको देते हैं, जीरा पानी, अजवाइन पानी और सब कुछ लगता है, या तो फिर ग्राइप वाटर या फिर कोई दूसरे Simethicone कंटेनिंग ड्रग देते हैं। तो Simethicone का जो काम करने का तरीका है वो बिल्कुल क्लियरली है कि वो आपके गैस जो बन रहे हैं पेट में बच्चे के, उसके सरफेस टेंशन को चेंज कर देते हैं, जिसकी वजह से जो गैस के बबल है वो रप्चर हो जाते हैं और ईजिली पास आउट हो जाते हैं, वो आपके स्टमक के अंदर एब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो जो गैस की प्रॉब्लम हम लोग बोल रहे हैं बेसिकली उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये Simethicone का यूज किया जाता है। तो जब हम एक ड्रग को दूसरे ड्रग जो कि सेम पर्पस के लिए सॉल्व करने के लिए यूज किया जाता है, दोनों को आपस में मिला देते हैं, तो ये आपस में मिलकर के सिनर्जिस्टिक इफेक्ट देते हैं। सिनर्जिस्टिक इफेक्ट कहने का मतलब होता है कि दो समान नेचर वाले ड्रग अगर साथ में आ जाएंगे तो उनके काम करने का जो प्रोग्रेस है वो फास्ट हो जाता है, रिजल्ट जो है, रिस्पॉन्स जो है वो काफी अच्छा आता है। मैं आपको समझाने के लिए एक बात बता दूं कि ए नाम का और बी नाम का दो बच्चा है। ए नाम को मैंने कुछ काम दिया, बी नाम को दूसरा काम दिया, दोनों अपना अपना काम कर रहे हैं, तो उन दोनों को रेस्पेक्टिवली वो काम पूरा करने के लिए थोड़ा समय लगेगा। सपोज एक किलोमीटर से कुछ ईंटें उठा के लाने के लिए बोल रहा हूं तो उनको अपना टाइम लगेगा, लेकिन दोनों सेम है, यानी कि दोनों का नेचर सेम है, दोनों आपस में दोस्त हैं, तो दोनों को मैं अलग-अलग काम करने के बजाय साथ में मिला करके काम करने के लिए बोलूं तो वो बहुत अच्छे से काम करेंगे। और दो इंडिविजुअल का जो टाइम था उसको यहां से हलाने में वो टाइम पहले की तुलना में कम हो जाएगा। तो इस तरीके से दोनों मिलकर के अच्छे तरीके से कम समय में अपना काम करेंगे। And that is simple principle of synergistic, यानी कि कंबाइंड ड्रग का सेम कैटेगरी के रिस्पेक्ट के हिसाब से। तो ये था हमारा आज का ड्रग। जाते जाते एक बात आपको और बोलना चाहूंगा कि बच्चों की प्रॉब्लम कई अलग-अलग तरीके के होती है, हम उसको समझ नहीं पाते लेकिन अपने मन से इंटरप्रिटेट करने की कोशिश करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, being a parent I can easily explain this कि अगर बच्चा रो रहा है तो या तो हम समझते हैं कि उसको भूख लग रही है या तो उसके कोई बॉडी, बॉडी पार्ट में पेन हो रहा है। अब वो इतना बड़ा तो नहीं हुआ कि वो एक्सप्लेन कर पाए कि इसको प्रॉब्लम क्या है, तो जनरली हम यही दिखाते हैं कि या तो उनको भूख लग रही है और भूख लग रही है तो या तो फीडिंग पे डिपेंड है, या तो अगर वो कोई सॉलिड या कोई लिक्विड फूड कंज्यूम कर रहा है तो वो कर रहा है। तो मोस्ट ऑफ द चांसेस अगर खाने के बाद उनको कुछ समय बाद दर्द होता है तो ये एग्जम्प्ट किया जाता है, इंटरप्रेट किया जाता है कि उनके पेट में कोई दर्द हो रहा होगा। इन दैट केस ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये जो आपका सस्पेंशन है, Cyclopam Suspension है, इसको हम यूज करते हैं। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।